दोस्तों, आज के वीडियो में हम ये सीखने वाले हैं कि कैसे आप अपने आधार कार्ट पर एडरेस चेंज करवा सकते हैं अगर आप कोई सीखना है तो वीडियो पूरा दिखीगा तभी आप समझ पाएंगे कहीं भी अगर आपने मिस कर लिया तो फिर आप दुस्तों कमेंट करने लग जाओगे कि हमारा एड्रेस में प्रॉब्लम आ रही है ठीक है दुस्तों तो आपको वीडियो पूरा देखना है और दुस्तों अगर आपने हमारी चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चलिए दुस्तों चलते हैं आगे और आपको बताते हैं कैसे आपको अपने आधार कार्ड पर एड्रेस को चेंज करना है वो भी बिना एड्रेस प्रूफ के तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों अपने आधार कार्ड पर new address अपडेट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने फोन की ब्राउजर पर या फिर अपने laptop, PC जो भी आप यूज़ कर रहे हैं आपको search करना है ब्राउजर के उपर uidi.ub.in आपको यहाँ पर official website पर आना है आधार कार्ड की और उसके अब दोस्तों यहाँ पर आपको address जो है अपडेट करने के दो अलग अलग तरीके हैं एक है कि आपके पास अगर कोई address प्रूफ है तो आप यहाँ पर पहले वाले options को select कर सकते हैं बट हम अभी यहाँ पर बिना आधार कार्ड address प्रूफ के अपना आधार कार्ड को अपडे अब दोस्तों मान के चलो मेरा घर है रिसी केस में और मेरा स्टेट है उत्राखंड में और मैं जॉब करता हूं नौकरी करता हूं दिल्ली में तो अभी दोस्तों मुझे दिल्ली का address अपडेट कराना है local address प्रूफ के लिए मुझे चाहिए होगा ID पर तो उस condition में हमें क्या करना होगा जो भी आपका दिल्ली का कोई local person है जो भी आपका दोस्तियार है यह फिर आपके कोई relatives हैं आपके कोई रिस्तेदार है आप उनमें से किसी person से आप कहेंगे कि भीया मुझे आपके address पर अपना address proof को अपडेट करना है तो यहाँ पर होता actually यह है दोस्तों कि जिस person के धूर आप अपना आधार कार्ड अपडेट कराऊगे उसी आधार कार्ड के हसाब से आपके आधार कार्ड पर भी वही address जो है अपडेट हो जाएगा चाहे तो अगर आप rent पर रहते हैं तो आप अपने मकान मालेक से बात कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यह यहां पर आपको अपना आधार नमबर टाइप करना है, अगर आपके पास आधार नमबर नहीं है, तो आप वर्चॉल आईडी का भी यूज कर सकते हैं, और जैसे आप यहां पर टाइप करेंगे, अब दोस्तों आपका जो रेजिस्टर मुबाइल नमबर है, उस पर एक OTP आएगा, यानि कि वन टाइम पासफ़र्ड और उसको आप यहां पर फिल कर लेंगे, चलिए हमारे पास OTP आचुका है, हम यहां पर इस तरह की से फिल कर लेते हैं, और उसके बाद आपको यहां पर इसको लॉग इन पर क्लिक करना होगा, अब दोस्तों आपके सामने एक नया पेज खुल कर आएगा, यहां पर देख सकते हैं, Share, Very Fair Detail, तो यहां पर दोस्तों आपको जो भी आपका लोकल का दोस्त है, यह फिर आपका मकान मालिक है, यह फिर आपका Relative से आपको उनका यहां पर आधार नमबर डालना होगा, और जैसे आप उनका आधार नमबर यहां पर टाइप करेंगे, उसके बाद आप यहां पर Send request पर क्लिक करेंगे, अब दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर लिखा हुआ है Your request for आधार Validation Later is Invited, यानि कि दोस्तों जिसका भी आधार कार्ड आपने दिया था, आधार नमबर दिया था, उनके मोबाल नमबर पर एक जो है लिंक भीज दिया गया आधार कार्ड की तरब से, वेरिफिकेशन के लिए और उनको उस लिंक पर क्लिक करना होगा, चले हम उनके फोन को उपन कर लेते हैं, अब दोस्तों यहां पर आप देख पाएंगे, कि हमारे एक दोस्ते लोकल में, जिनका हमें ने यहां पर आधा नमबर फिल किया था, और उनके नमबर पर एक जो है लिंक भीज दिया गया आधार कार्ड की तरब से, और उनको बस इस लिंक के उपर क्लिक करना है, और जैसे इस लिंक के उपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर directly यह link खुल जाएगा Google Chrome ब्राउजर पर और जैसे यहाँ पर open होगा उसके बाद आपके सामने एक नया page खुल कर आएगा आप दोस्तों यहाँ पर देखिएगा उनके mobile number पर एक OTP आएगा one time password तो उस password को आप यहाँ पर डाल देंगे जैसे दोस्तों यहाँ पर verify OTP पर क्लिक करते हैं अब आप यहाँ पर देखिएगा ध्यान से कि इस तरीके से यहाँ पर उनकी तरफ से verify हो जाएगा और यहाँ पर लिखावा आ चुका है कि यहाँ पर you have successfully given your consent for using aadhar your aadhar address ठीक है दोस्तों तो यहाँ पर जो भी मेरा friend था उनका जो है उन्होंने approval दे दिया है अब मुझे क्या करना है सबसे पहले मुझे दुबारा से आपने aadhar card पर आना है अब दोस्तों यहाँ पर देखीगा जो भी हमारा friend था उन्होंने हमें approval दे दिया है अब हमारे mobile number पर जो है एक इस तरीके से link भीज दिया जाता है तो अब हमें क्या करना है अपने mobile number पर जो link रिसीव हुआ है आधारकाड की तरब से तो यहाँ पर आपको सबसे पहले इस link के उपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक SRN नमबर दिखीगा आपको इस SRN नमबर को वहाँ पर फिल करना है चलिए हम इस link पर क्लिक कर लेते हैं अब दोस्तों link पर क्लिक करते ही यहाँ पर देखीएगा आपको लेके जाएगा browser पर अब आपको सबसे पहले जो भी आपको SRA number रेसीब होगा था उसको आपको यहाँ पर फिल करना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर नेचे CAPTCHA पर यहाँ पर जो है CAPTCHA इस वाले को टाइप करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर SEND OTP पर क्लिक करना है उसके बाद दोस्तों आपके mobile नंबर पर एक OTP आएगा one time password और उसको आप यहाँ पर नेचे फिल करेंगे और जैसे आप फिल करेंगे यहाँ पर उसके बाद आपको यहाँ पर फिल करने के बाद यहाँ पर login पर क्लिक करना होगा अब दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है इस तरीके से आपके सामने एक नया पेज खुल कर आएगा अब यहाँ पर जो भी concern का address था जो भी मेरे दोस्त का address था यहाँ पर आपको address दिख जाएगा यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक बात बता दू कि यहाँ पर आप यहाँ पर कुछ भी address change नहीं कर पाएंगे जो भी person का आपने आधार काड़ के थूँ अपना address अपडेट करवाया था उन्हीं की address के हिसाब से आपका address पूफ भी अपडेट हो जाएगा लेकिन आप यहाँ पर अपनी local language में यहाँ पर edit कर सकते हैं अगर आप हिंदी, बेंगोली, मराठी, पंजाबी में करना चाते हैं तो आप कर सकते हैं, उसके बाद आपको नीचे आना है और अब आपको यहाँ पर टिक मार कर लेना है जैसे दोस्तों आप यहाँ पर टिक मार करेंगे अब आपको यहाँ पर submit करना होगा जैसे आप यहाँ पर submit करेंगे उसके बाद दोस्तों आपके सामने जो है एक नया पेज खुल कर आएगा और यहाँ पर दिखी का लिखा हुआ है Your address validation later request has been successfully submitted, you will receive the later via post तो दोस्तों यहाँ पर आपको 15-20 दिन या फिर आपको तीन वहने की अंदर-अंदर यहाँ पर एक request later आ जाता है जो की by post आता है आधार कार्ड की तरब से और आपको वहाँ पर एक code दिया जाता है और उस code को आपको कैसे fill करना है चलिए हम उसको आपको बता देते हैं अब दोस्तों जैसे यह आधार के थूँ आपके जो है नए address पर एक validation later भीज दिया जाता है by post और उस post पर आपको जो है कुछ number दिखेगा आपको क्या करना है यहाँ पर आपको my आधार के उपर आना है जब भी आपको receive हो उसकी बाद आपको यहाँ पर update your address online पर क्लिक करना है जैसे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर पहला वाला जो options है proceed to update आधार तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है क्लिक करते दूस्तों आपको यहाँ पर अपना अधार नमर डालना है यहाँ पर आपको capture डालना है यहाँ पर send OTP पर क्लिक करना है उसके बाद दूस्तों आपके mobile ध्यक्रिज़ और। जब भी आपको लेट रहा था। जिसे मैंने आपको बताया था अब बस आपको उसके बाद यहाँ पर क्लिक करना होगा अपडेट एड्रूव या secret code तो यहाँ पर secret code जो भी आपको courier के थूरू मिलेगा आपको क्लिक करना है और जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको उस secret code को यहाँ पर डालना होगा जो भी code आपको courier के थूरू रिसीब होता है उसके बाद आपको यहाँ पर proceed पर क्लिक करना होगा जैसे दुस्तों आप proceed करेंगे उसके बाद 2-3 दिन में आपका address proof पर नया वाला address proof इसलिए अपडेट हो जाएगा अब दुस्तों यहाँ पर अगर आप चाहो तो अपने आधार काड का address का अपडेट भी यहाँ पर चक कर सकते हैं कि अपडेट हुआ है नहीं हुआ है आपको दुबारा से UIDI की website पर आना है माई आधार पर आना है और जैसे आप आएंगे यहाँ पर देखीगा check online address update status पर आपको क्लिक करना है जैसे क्लिक करेंगे अब आपको यहाँ पर सबसे पहले अपना अधार नमबर डालना है उसके बाद आपको यहाँ पर जो है SRA नमबर डालना है चाहे तो आप यहाँ पर URA नमबर भी डाल सकते हैं उसके बाद आपको यह वाला capture यहाँ पर डालना है चक स्टेटस करना है और यहां से इजिली आप चक स्टेटस करके अपना स्टेटस भी जान सकते हैं और दोस्तों साती सात में मैं आपको बता दूँ कि जब भी आप नया address proof या कोई भी correction करवाते हैं तो आपको 15-20 दिन का टाइम में आपको एक नया आधार काड आपके address पर UIDI की तरब से भीज दिया जाता है by post तो आपको वहां पर आपको नए address पर receive हो जाएगा I hope दूस्तों आपको वीडियो बहुत जादा helpful लगा होगा और आप समझ गये होगे कैसे आपको अपने आधार काड पर address चेंज करना है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो अपने दूस्तों को share करो और अगर आपको कोई सवाल है question है तो आप जो है comment box में comment करो तो चलिए दूस्तों जल्दी मिलते हैं कुछ interesting और नए वीडियो के साथ में तब तक आप लोग अपना ध्यान रखीगा So thank you